तो इसमें क्या होगा, देखो एस एन टू में, टू का मतलब रेट ऑफ रिएक्शन दो मॉलिक्यूल पर डिपेंड करती है, ठीक है। अब यहाँ से S N one, S N two, इसका जो ऑर्डर है देखो उसका क्या होगा, रिएक्टिविटी ऑर्डर। रिएक्टिविटी ऑर्डर इसमें यहाँ से समझ में आएगा। देखो अब इसमें होता है स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है। देखो एक मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप में छोटे छोटे ग्रुप लगे, देखो छोटे छोटे ग्रुप लगे, तो ये न्यूक्लियोफाइल क्या है, आसानी से अटैक कर जाएगा, उसे सी पे अटैक करना है तो बहुत जल्दी अटैक करेगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन मिथाइल का सबसे फास्ट हो जाएगा, ध्यान रखना। रेट क्या होगा, मिथाइल का सबसे फास्ट होगा, क्योंकि छोटे छोटे ग्रुप हैं तो रिपल्सन नहीं होता। अब देखो वन डिग्री में, वन डिग्री में क्या होगा, एक बड़ा ग्रुप आ गया, बाकी हाइड्रोजन लगे, तो यहाँ पे रिपल्सन होगा क्योंकि ये दोनों आपस में क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, लेकिन कम होगा, तो इसकी स्पीड फिर प्राइमरी की। सेकेंडरी का मतलब दो बड़े ग्रुप लग गए, सी एस थ्री ग्रुप दो बड़े लग गए, अब बड़े लग गए तो रिपल्सन थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तो स्पीड स्लो हो जाएगी। और टर्सरी देखो, टर्सरी मतलब
सर एनयू न्यूक्लियोफाइल स्ट्रॉन्ग होता है।
है एनयू रिप्रेजेंट करते हैं न्यूक्लियोफाइल के लिए।
सर एनयू न्यूक्लियोफाइल
स्ट्रॉन्ग और वीक अभी मैं बताऊँगा कौन से स्ट्रॉन्ग होते हैं कौन से वीक होते हैं। जैसे एक्वस NaOH स्ट्रॉन्ग होता है, एक्वस KOH स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग NaOH या स्ट्रॉन्ग KOH।
सर ये स्ट्रॉन्ग है इसमें।
आपका नेटवर्क सही नहीं आ रहा है, आवाज क्लियर नहीं पहुँच रही मेरे पास। तो इसमें न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, जनरल वर्ड है, जनरल वर्ड है। इसके जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, एक्वस KOH या एक्वस NaOH, ठीक है। तो ये वाला जो, अ, बेस होता है वो स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो ये इंतजार नहीं करेगा, तो जो यहाँ से OH माइनस आएगा वो अटैक करेगा, ठीक। तो जो, अ, ये ग्रुप है, एक ग्रुप लगा है तो रिपल्सन कम होगा, दो ग्रुप आए तो रिपल्सन ज्यादा हो गया, तीन ग्रुप हो गए तो रिपल्सन और ज्यादा हो गया। इसीलिए स्पीड टर्सरी की सबसे कम हो गई। देखो टर्सरी सबसे कम है, सबसे पहले मिथाइल ग्रुप जिसमें रिपल्सन सबसे कम है, फिर प्राइमरी, फिर सेकेंडरी, फिर टर्सरी। तो स्पीड में ये है तरीका निकालने का।
आप बोलो आया कि नहीं आया समझ में? तो इसमें कौन सा फैक्टर काम करता है? स्टेरिक हिंड्रेंस। स्टेरिक मतलब स्पेस में रिपल्सन, तो उसे कहते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस या स्टेरिक इफेक्ट। ठीक है, तो स्टेरिक इफेक्ट की वजह से क्या होगा, जो प्राइमरी है या मिथाइल है उसकी स्पीड सबसे ज्यादा है और टर्सरी की सबसे कम है। क्लियर है?
Yes sir.
ठीक, एक और है लिविंग ग्रुप वाला, लिविंग ग्रुप जैसे हेलोजन में फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। अब बताओ इसमें से सबसे जल्दी कौन निकलेगा? अगर जल्दी निकलना है तो कौन निकलेगा?
Fluorine.
टिक लगा दो उसमें, टिक। अच्छा श्वेता, और इसके अलावा कोई आंसर? अंकित और निधि, ओके अंकित, हाँ अंकित ने सही आंसर दिया इसका। देखो आई, आई का साइज क्या होता है? बड़ा होता है, जल्दी निकल जाएगा। फिर बी आर, फिर सी एल। फ्लोरीन का छोटा साइज होता है, टाइटली बाउंड करके रखेगा तो ये तो निकलेगा ही नहीं। ठीक है, तो जल्दी कौन निकलेगा? आई। तो ये है इसका ऑर्डर लिविंग ग्रुप का, इसे कहते हैं लिविंग, यानी जो निकलने वाला ग्रुप है उसमें ध्यान रखना आयोडीन सबसे ज्यादा, फिर ब्रोमीन, फिर क्लोरीन और सबसे कम है फ्लोरीन। ठीक,
Yes sir.
अब देखो इसके बेस पे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ आपको, इसके बेस पे क्वेश्चन पूछता हूँ। आगे समझ में आपको? एक बार फिर से आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। अगर एस एन वन रिएक्शन है तो उसमें रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होगा? Tertiary, secondary, primary. और अगर लिविंग ग्रुप है, अगर ये सेम है तो लिविंग ग्रुप में सेम होता है, आई, बी आर, सी एल और एफ। एस एन टू में क्या होता है? उल्टा हो जाता है। एस एन टू में one degree, two degree, three degree reactivity के लिए। ठीक है, और लिविंग ग्रुप में दोनों सेम है, लिविंग ग्रुप में दोनों सेम है, आई, बी आर, सी एल और एफ। अब इसके बेस पे देखो जो क्वेश्चन है, पहचान लोगे ना, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, पहचान लोगे?
Yes sir.
ठीक है, फिर तो क्वेश्चन करते हैं हम इससे आगे, देखते हैं कि आपको कितना आता है।
ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है। पहला क्वेश्चन पे आगे हम, वो कह रहा है बताओ एस एन टू रिएक्शन है, ठीक है। ये क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको, एस एन टू रिएक्शन है और पहला है ये लिखा है, देखो ये, अ, साइक्लोहेक्सेन है और इसमें C S to C L पहला, और दूसरा ये है साइक्लोहेक्सेन और इसमें सी एल लगा है। बताओ एस एन टू रिएक्शन इन दोनों में से किससे फास्ट हो गए? ये वन है और ये टू है। ओके श्वेता, इसके अलावा बताओ Nidhi and Ankit, S N two reaction बताओ। ओके निधि, अब आप बताओ अंकित। ओके श्वेता का आंसर सही है बस इसमें, ठीक है। इसमें कैसे प्राइमरी वाला देखो एस एन टू है, जो एस एन टू के लिए क्या होता है, जो प्राइमरी वाला है वही स्टेबल होगा, सॉरी ज्यादा रिएक्टिव होगा। ये प्राइमरी कार्बन क्योंकि ये एक ही कार्बन से अटैच है बस। इसमें देखो जो सी एल जिस कार्बन से अटैच है वो दो सी से अटैच है, तो सेकेंडरी हो गया। ये कार्बन कौन सा हो गया, सेकेंडरी, तो इस पे अटैक करना मुश्किल है। ये प्राइमरी है देखो, क्योंकि इसमें केवल एक ही सी अटैच है, तो इसीलिए इसका आंसर है फर्स्ट वन, नॉट सेकेंड। अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है one two three four I, दूसरा one two three four C L. अब बताओ इन दोनों में से किसमें S N two reaction fast होगी? रिप्लाई। ओके निधि, श्वेता और अंकित, हाँ तीनों का आंसर सही है, क्योंकि आयोडीन क्या होता है, बेटर लिविंग ग्रुप होता है। देखो iodine is better leaving group, बहुत जल्दी निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि बड़ा साइज होता है, बड़ा साइज होगा तो क्या होगा, वीकली बॉन्डेड होगा, जल्दी टूट जाएगा। और क्लोरीन क्या होता है, छोटा साइज होता है, टाइटली बॉन्ड करके रखेगा, तो इसको निकालना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए स्पीड आई की ज्यादा होगी। ठीक है, इसमें श्वेता के टू में से टू हैं, बाकी दोनों के वन बाई वन है। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
ये क्वेश्चन है देखो 10.7, 10.7। अब बताओ इसमें से एस एन टू मैकेनिज्म, देखो ये एस एन टू है, बताओ फर्स्ट में इन दोनों में से किसमें फास्ट होगा। पहला है 1 2 3 4 बी आर और दूसरे में 1 2 3 4 यहाँ बी आर है। बताओ एस एन टू रिएक्शन किसके लिए फास्ट होगी, बताओ, टिक लगा दो इसमें से। Okay, S N two reaction, Ankit, okay, Nidhi और अंकित, इसमें से अंकित का आंसर सही है, बाकी दोनों का गलत है। इसमें प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी पहचानना है, पहचानना है। देखो बी आर है, बी आर में ये कार्बन कौन सा है, प्राइमरी कार्बन है, तो ये प्राइमरी हो गया।
Yes sir.
इसमें सी है, सी जिस बी आर से अटैच है वो दो सी से अटैच है, यानी ये सेकेंडरी है।
सेकेंडरी हो गया।
तो कौन ज्यादा स्पीड होता है एस एन टू में?
प्राइमरी।
प्राइमरी, तो इसीलिए पहला आंसर सही होगा, दूसरा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो 100 मार्क्स हो गए। अब बताओ सेकंड वाले में, सेकंड में, सेकंड में 1 2 3 4 यहाँ बी आर है, और ती-, अ, सेकंड है 1 बी आर 1 1 1। अब इनमें से बताओ कौन सा S N two reaction fast देगा? निधि, ओके, श्वेता, अंकित, श्वेता ओके, और अंकित, ठीक है, तीनों का आंसर सही है क्योंकि ये सेकेंडरी कार्बन है। ये कौन सा कार्बन है? सेकेंडरी। पता कैसे चला? इसमें दो सी अटैच है, हाँ, जिससे बी आर अटैच है उससे दो कार्बन अटैच है, तो ये सेकेंडरी हो गया, तो इसकी स्पीड ज्यादा होगी।
Two carbon atom.
क्यों होगी? क्योंकि जो अगला है वो टर्सरी है।
Tertiary.
हाँ, ये 1 2 3, तो टर्सरी है, तो टर्सरी से सेकेंडरी की स्पीड ज्यादा होती है एस एन टू की, तो इसीलिए ये आंसर सही है, ये गलत है, तो दोनों सबके आंसर सही है। अब इसमें बताओ थर्ड वाले में 1 2 3 4 बी आर और यहाँ सी लगा है, दूसरे में 1 2 3 4 बी आर और इसमें यहाँ लगा हुआ है। तो इन दोनों में से बताना है कौन सा फास्ट रिएक्शन देगा एस एन टू, 1 या 2। अब दोनों प्राइमरी है तो कैसे चेक करेंगे? स्टेरिक हिंड्रेंस से, स्टेरिक हिंड्रेंस,
सर ये तो नॉमेनक्लेचर के जैसे होगा।
हाँ पर कौन सा लग रहा है आपको? टिक लगा दो एक बार।
हम्म।
सर श्योर नहीं हूँ मैं भी।
अच्छा तो इसका आंसर है, ओके, इसका आंसर है आ, हाँ फर्स्ट वाला इसका आंसर। देखो जब ये बी आर है, ठीक है, इस सी, इस सी से दूर दूर होना चाहिए। यहाँ पे क्या है, स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा हो गया। अब जो कोई ग्रुप आएगा उसको रिपल्सन आएगा ना, ठीक है, इसमें क्या है, दूर है तो इसमें रिपल्सन कम हो जाएगा, ठीक है, तो रिपल्सन कम हो जाएगा तो इसलिए इसमें रिएक्शन फास्ट हो जाएगी, क्योंकि ये दूर ग्रुप है, इसमें पास है। जहाँ पे बी आर है देखो, उसका सी उस पर अटैक करना है दूसरे ने, तो उसके अटैक करने से यहाँ पे ये सी एस थ्री पास है तो रिपल्सन ज्यादा हो जाएगा, इसीलिए ये स्लो हो जाएगी, ये फास्ट हो जाएगी, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था स्टेरिक हिंड्रेंस का, हिंड्रेंस का मतलब इसके आसपास जितने बल्कि ग्रुप होंगे उतना रेट ऑफ रिएक्शन स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये दूर है, देखो ये कितने नंबर पे, तीसरे नंबर पे, ये सेकंड पे, तो ये पास है तो इसमें रिपल्सन ज्यादा होगा क्योंकि ये पास खड़ा हो जाएगा। देखो ये सी है, अब ये बिल्कुल पास यहाँ आ गया, तो रिपल्सन ये ग्रुप यहाँ से अटैक नहीं कर पाएगा। इसमें क्या है, दूर है, इसमें दूर है, यहाँ पे दूर है तो यहाँ अटैक करना आसान हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए, अ, जो ये वाला है इसका फास्ट होगा, इसका स्लो होगा, ठीक है। तो आपने one two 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 answer दिए। अब बताओ ये वाला टेन पॉइंट एट, इसमें देखो पहला है ये वाला और यहाँ सी एल लग गया, और दूसरा है इस तरीके से बना हुआ है, ये सी एल लगा है। अब बताओ एस एन वन रिएक्शन कह रहा हूँ, अब एस एन टू नहीं है, अब एस एन वन है, तो बताओ इनमें से किसमें फास्ट होगा?
Slow reaction.
ओके निधि, इसके अलावा अंकित और श्वेता, श्वेनी, अ, शून्य हो? ओके, इसमें तीनों का आंसर सही है। देखो एस एन वन में क्या देखते हैं, टर्सरी, सेकेंडरी, प्राइमरी, है ना। तो टर्सरी है क्योंकि ये सी है, इसमें तीन सी अटैच है, एक सी ये, दूसरा ये, तीसरा ये, तीन सी अटैच है तो टर्सरी हो गया। इसमें देखो यहाँ से दो सी अटैच है तो ये क्यों, क्या हो गया, सेकेंडरी। तो S N one reaction tertiary, secondary, primary पे डिपेंड करता है, तो इसीलिए फर्स्ट आंसर is right. अब इसमें बताओ ये वाले में, इसमें क्या होगा, one two three four five six, C L यहाँ लग गया, दूसरे में one two three four five six. अब इन दोनों में से बताओ कौन सा आंसर आपको सही लग रहा है?
हम्म, सर ऊपर।
वाला।
हाँ, वेरी गुड, क्योंकि ऊपर वाला क्या, क्या है?
सेकेंडरी।
सेकेंडरी, और नीचे वाला
Secondary. Primary.
Primary. Very good. अगर एस एन टू होता तो फिर ये होता और ये बाद में होता। तो ये रिएक्शन है आपको देखो, तो आ गई ये reaction S N one S N two reaction
Yes sir.
Yes sir.
आ गई। तो इसमें ऐसे क्वेश्चन आएँगे, ध्यान रखना। पहली चीज है इस टाइप का क्वेश्चन आता है क्योंकि ऑब्जेक्टिव है आपके पास, तो चारों में से पूछ लेगा स्पीड किसमें फास्ट हो गई, तो आपको पहचानना पड़ेगा एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन। ठीक है, एस एन वन और S N two reaction.
Sir.
हाँ बताओ, कुछ पूछ रहे हो अंकित?
Yes sir.
हाँ बोलो।
सर बोल रहा हूँ सर, समझ नहीं आया ये S N one S N two reaction है क्या, इसका यूज क्या है सर? मैं थोड़ा लेट ज्वाइन किया था, मैंने आपको बताया था, तो स्टार्ट से देख नहीं पाया मैं।
S N one, S N का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सब्स्टिट्यूशन का मतलब जब आपको, आप रिएक्शन करोगे ना, जब आप रिएक्शन करोगे तो कुछ ना कुछ चेंज होंगे, तभी तो रिएक्शन होगी, नहीं तो रिएक्शन होगी कैसे? अगर आपको कुछ कंपाउंड बनाना है तो या तो डिस्प्लेसमेंट होगा या एडिशन होगा, कुछ ना कुछ चेंज होगा तभी तो रिएक्शन होगी। तो यहाँ पे जो रिएक्शन है वो है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। एस एन का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यानी एक ने दूसरे को सब्स्टिट्यूट कर दिया। जैसे एक कंपाउंड है यहाँ पे, इसमें सी एल लगा हुआ है और आपने दूसरा न्यूक्लियोफाइल लाए, न्यूक्लियोफाइल मतलब जिसमें नेगेटिव चार्ज है, वो एक न्यूक्लियोफाइल को हटा देगा उसके कंपाउंड से, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये आ गया और दूसरा इससे बाहर हो गया, यानी एक ने दूसरे को सब्स्टिट्यूट कर दिया, तो उसे कहते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये बहुत टाइप की होती है, लेकिन आपके पास दो टाइप की है, एक होता है एस एन वन रिएक्शन, एक होता है एस एन टू रिएक्शन। दोनों में मेन रिएक्शन सेम है, डिफरेंस क्या होता है मैकेनिज्म का। मैकेनिज्म में एस एन वन में क्या होता है कि जैसे ये न्यूक्लियोफाइल लगा हुआ है तो पहले स्टेप होता है जिसमें ये स्लो स्टेप होता है और इसमें टूटने का इंतजार करेगा कि सी एल निकलेगा, तो सी एल की पावर ज़्यादा होती है, हाँ तो सी एल की पावर ज़्यादा होती है तो सी एल निकल गया बाहर और इसमें प्लस चार्ज आ जाता है, यानी कार्बोकैटायन बन जाता है। अब न्यूक्लियोफाइल है जो, अब वो अटैक करेगा इसमें, न्यूक्लियोफाइल यानी ओ एच माइनस ले लिया सपोज हमने, तो ये अटैक करेगा और ये कंपाउंड बना देगा। तो कोई भी रिएक्शन क्यों होती है? क्योंकि दूसरे कंपाउंड को बनाने के लिए होता है, ठीक है। तो ये दूसरा बन गया, एल्कोहल बन गया। पहले क्या था, एल्काइल हैलाइड था। तो ये रिएक्शन होती है फास्ट, तो एस एन वन का मतलब हुआ कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो केवल एक ही मॉलिक्यूल डिसाइड करता है, और वो कौन सा है, ये सबस्ट्रेट वाला, ठीक है, इसी यही, अ, डिसाइड करेगा, तो इसीलिए इसे एस एन वन रिएक्शन कहते हैं। अब इसमें पहले कार्बोकैटायन बनता है, इसीलिए इसकी स्पीड क्या होती है, कार्बोकैटायन के केस में टर्सरी के ज़्यादा होती है, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कार्बोकैटायन का मतलब प्लस चार्ज और सी एस थ्री होता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, तो यहाँ पे तीन तीन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं। फिर सेकेंडरी का मतलब दो C S three group attach होंगे, तो इस केस में क्या होता है कि दो ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, इसीलिए इसकी स्टेबिलिटी पहले वाले से कम होती है। फिर प्राइमरी का मतलब एक ही C S three group attach होगा, ठीक है, तो इसे कहते हैं प्राइमरी। तो स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी है, टर्सरी की। इसीलिए जब कोई कंपाउंड है, जैसे इस कंपाउंड है, ये टर्सरी है, तो क्या चाहेगा कि सी एल को जल्दी से निकालूं मैं और प्लस चार्ज में आ जाऊं, क्योंकि मेरी स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, तो इसीलिए ये रिएक्शन फास्ट हो जाती है। तो टर्सरी वाली इसमें फास्ट होती है। तो इसकी जो रिएक्टिविटी का ऑर्डर होता है, रिएक्टिविटी का ऑर्डर वो टर्सरी, सेकेंडरी, फिर प्राइमरी। क्यों? क्योंकि टर्सरी कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है। कार्बोकैटायन का मतलब प्लस, तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, और सी एस थ्री होता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग यानी देने वाला, तो इसमें तीन तीन ग्रुप इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, ठीक है, इसीलिए क्या होगा, इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा हो जाती है और प्राइमरी की सबसे कम हो जाती है। मिथाइल ग्रुप है जिसमें एक ही सी एस थ्री ग्रुप है, तो ये सबसे ज्यादा कम हो जाएगी, ठीक है, ये मिथाइल ग्रुप सबसे कम हो जाएगी। तो समझ में आया एस एन वन। इसमें वीक न्यूक्लियोफाइल यूज होगा, वीक न्यूक्लियोफाइल, क्योंकि वो इंतजार करेगा कि पहले टूटेगा फिर मैं अटैक करूंगा, तो इसमें वीक न्यूक्लियोफाइल यूज होता है एस एन वन में। फिर एस एन टू आता है। एस एन टू का मतलब होता है कि जब दोनों के दोनों मॉलिक्यूल रेट ऑफ रिएक्शन को डिसाइड करते हैं, जैसे सी एल लग गया, अब इसमें मैंने न्यूक्लियोफाइल अटैक कर दिया, तो ये स्ट्रांग होता है। अब ये वेट नहीं करेगा कि पहले टूटेगा फिर मैं अटैक करूंगा, तो ये डायरेक्ट अटैक करना स्टार्ट कर देता है। तो ये अटैक कर रहा है और यहाँ से सी एल निकलता जाएगा, ठीक है, तो ये कंपाउंड बनता चला जाएगा। तो इसे कहते हैं ट्रांजिशन स्टेट, जो इंटरमीडिएट होती है, इसे कहते हैं ट्रांजिशन स्टेट या इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी वैलेंसी, कार्बन की वैलेंसी फाइव होती है, देखो पांच से जुड़ा हुआ है, अब Cl बाहर निकल जाएगा, OH यहाँ लग, OH यहाँ लग गया और Cl बाहर निकल गया, ठीक है। तो ये हो गया SN2 reaction. तो यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन दोनों पे डिपेंड करेगा, जो न्यूक्लियोफाइल ये अटैक कर रहा है और जो ये सबस्ट्रेट है, दोनों पे डिपेंड करेगा। तो इसीलिए इसे कहते हैं बाईमोलिक्यूलर, टू मतलब बाईमोलिक्यूलर, ठीक है। और इसमें स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल यूज होगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग क्या है, वेट नहीं करेगा ना कि पहले वो टूटेगा फिर मैं अटैक करूंगा, तो ये डायरेक्ट अटैक करता है, तो इसीलिए यहाँ पे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल यूज होता है। इसमें ऑर्डर क्या होता है, इसमें होता है पहले मिथाइल का, फिर वन डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री। रीजन क्या है, क्योंकि मिथाइल ग्रुप में केवल हाइड्रोजन लगे हैं। अब ये अटैक करेगा, जैसे Cl लगा तो ये पीछे से अटैक करेगा क्योंकि आगे से ग्रुप है, तो जब पीछे से अटैक करेगा और छोटे-छोटे ग्रुप है तो ये बहुत जल्दी अटैक कर जाएगा, क्योंकि इसमें वेट नहीं कर रहा है, ये, ये निकल रहा है और मैं इस पे अटैक करूंगा। नहीं, थोड़ा सा रहने दो निधि, जब तक नेट चलता है तब तक चलने दो। इसके बाद तो मैं अब खत्म ही कर रहा हूँ, बस S N one S N two आपको बता दिया, बाकी कल आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहीं तक बता देता हूँ मैं, बस थोड़ा सा, अ, और बता देता हूँ बस। तो इसमें छोटे-छोटे ग्रुप लगे हैं तो स्टेरिक हिंड्रेंस कम होता है, यानी रिपल्सन कम होगा, तो न्यूक्लियोफाइल आसानी से अटैक कर जाएगा। फिर क्या होता है, प्राइमरी। प्राइमरी का मतलब एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, बाकी एच और ये एच है। तो जब न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो इसमें एक बड़ा ग्रुप है तो ये इसे रिपेल करेगा, तो अब रिपल्सन होगा तो स्पीड इसकी स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो प्राइमरी में स्लो हो जाती है। सेकेंडरी में क्या है, यहाँ पे दो बड़े बड़े ग्रुप लग गए, एक और एक किए, तो बड़ा बड़ा ग्रुप लग गए दो, तो अब इसमें अटैक करना और मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि साइज बड़ा है तो रिपल्सन ज्यादा करेगा, ये दोनों आपस में इसको रिपेल करेंगे तो स्पीड क्या होगी, और स्लो हो जाएगी। फिर है टर्सरी। टर्सरी का मतलब तीनों सी एच थ्री ग्रुप लग गए, अब तो क्या हुआ, ये भी बड़ा ग्रुप, ये भी बड़ा ग्रुप, ये भी बड़ा ग्रुप, तो इसको अटैक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए इसकी स्पीड सबसे स्लो हो जाती है। तो एस एन टू में स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से, स्टेरिक मतलब स्पेस में रिपल्सन की वजह से इसकी स्पीड स्लो हो जाती है। इसीलिए ऑर्डर क्या होता है, पहले मिथाइल वाला, फिर प्राइमरी, सेकेंडरी, फिर टर्सरी। जितना बल्कि ग्रुप लगेगा, बड़ा ग्रुप लगेगा, उतना अटैक करना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए रेट ऑफ रिएक्शन स्लो हो जाती है। तो समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो कल करते हैं बाकी, है ना, आज इतना बहुत है, कल भी एक आध क्लास ले लेंगे, ठीक है। तो bye bye,
Bye sir, thank you.
Thank you sir.
bye,
Have
Thank you sir.
okay,
a nice day sir.
नमस्ते सर।
Thank you.